नमस्कार दोस्तों, जय हो बागेश्वर धाम, सरकार की जय हो मां का, भद्रकाली की। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। तो तुला राशि वालों, हो जाओ सावधान, आपके घर में बहुत बड़ा संकट मंडराने वाला है। दोस्तों आज मैं आपको जो बात बताने वाला हूं ये बहुत बड़ा कड़वा सच है। मैं जानता हूं ये सच सुनने के बाद आपको मैं जरूर बुरा लगूंगा, लेकिन अब हमारी भी मजबूरी हो गई है। अब हमें सच पता नहीं पड़ेगा, क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे में आपके जीवन में बेटा जो घटना होने वाली है वह कोई मामूली या कोई छोटी मोटी घटना नहीं है। इस घटना से आपको सावधान करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इन 24 घंटे में यदि आप नहीं संभले तो बेटा बहुत बड़ा अनर्थ हो सकता है। यह मान लीजिए कि आप अपने जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करने जा रहे हो, लेकिन मैं आपको यह गलती करने से रोक रहा हूं। आज की इस वीडियो में आपको बहुत बड़ी सच्चाई बताने वाला हूं, जिसे सुनने के बाद आप कांप उठोगे, हैरान हो जाओगे, क्योंकि आज तक आपको जिंदगी में किसी ने इतना बड़ा सच नहीं बताया होगा जो आज मैं आपको एक छोटे से वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो बेटा दिल थाम कर बैठना और इस वीडियो को अंत तक सही से सुन लेना, क्योंकि आज का यह वीडियो तुम्हारी जिंदगी का बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। बहुत ही खुशनसीब होगा वह इंसान जो इस वीडियो को अंत तक देख लेगा, क्योंकि बेटा आज से पहले इतनी बड़ी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी तुम्हें किसी और ने प्रदान नहीं की होगी। एक बात ध्यान रखना, जीवन में जो भी होता है हर एक चीज का कोई ना कोई मकसद होता है। कोई भी चीज बेवजह नहीं होती। हम हमारे बारे में जितना सोचते हैं, जितना जानते हैं, परमात्मा हमें हमसे भी अधिक जानते हैं और हमारे बारे में हमेशा परमात्मा अच्छा ही सोचते हैं। तो अगले 24 घंटे में जो भी होगा इसे भगवान की लीला समझकर तुम्हें अपनाना होगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज है जिसे तुम बच सकते हो। दुश्मन क्या षड्यंत्र बना रहा है उसे तुम बच सकते हो, उसे तुम समझ सकते हो। वह अन्य तुम्हारे ऊपर जो जो संकट आने वाले हैं उन्हें तुम टाल सकते हो। बस अंत तक वीडियो में बने रहना। सर्वप्रथम शुरुआत करने से पहले जितने भी मां दुर्गा के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वह अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दे। उसी के साथ सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा जय मां भवानी लिख देना। मैं गारंटी देता हूं माता रानी आपके जीवन से सारे संकटों को दूर कर देगी। जीवन में जो करना है कुछ भी करो, लेकिन मन लगाकर करो, उस काम में रुचि लेकर करो, तभी आप सफल हो पाएंगे। अगर भक्ति कर रहे हैं भगवान की तो मन लगाकर कीजिए, कोई काम कर रहे हैं तो मन लगाकर कीजिए, क्योंकि जो इंसान किसी काम को करने में धुन जाता है वही जीवन में सफल हो पाता है। तो आइए मित्रों, इस ज्ञान को अपने जीवन में अमल करते हुए बढ़ते हैं। आपको बता देते हैं कि मित्रों इस वक्त बेकार के विवादों से दूर रहे और पूर्व में कोई अटकी हुई योजना में बहुत जल्दी मित्रों तेजी आ सकती है। साथ ही आपके नेतृत्व में।
कोई विशेष गतिविधि भी संपन्न होगी। मित्रों, इस नेतृत्व के दौरान आपको सबका साथ मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा। साथ ही अधिक से अधिक समय अपने परिजनों के साथ व्यतीत करने का प्रयास करें। ज्यादा से ज्यादा समय अपनों के साथ बिताना है। मित्रों, और घर में कोई धार्मिक आयोजन भी इस वक्त संभव है। घर में मित्रों आपको मधुर व्यवहार बनाकर रखना है और कोई धार्मिक कार्यक्रम आप करें। मित्रों, जैसे कि सुंदरकांड का पाठ हो गया, सत्यनारायण भगवान की पूजा हो गई या फिर गृह शांति हवन हो गया। हमारे गुरुजी बताते हैं कि सप्ताह में या फिर महीने में कम से कम एक बार घर में कुछ धार्मिक कार्यक्रम जरूर करने चाहिए, जिससे घर में शांति बनी रहे और माहौल घर का सुखद बना रहे। साथ ही कोई भी वाद विवाद की स्थिति अगर जीवन में बनती है तो शांत बने रहना ही सबसे उचित है। मित्रों, क्योंकि आप भी बोलेंगे, सामने वाला भी बोलेगा, इससे बातें बिगड़ेगी। बातें सुलझने की जगह आपको बातों को सुलझाना है, ना कि बातों को और बिगाड़ना है। और हां, उत्तेजना से समस्या और अधिक बढ़ सकती है। मित्रों, किराएदारी संबंधित मामले सुलझने में अभी समय लगेगा और रिस्क प्रवृत्ति के कार्यों में पैसा लगाने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि रिस्क लेना इस वक्त आपके लिए मित्र सही नहीं है। रिस्क ले भी रहे हैं तो छोटी मोटी रिस्क लें, ऐसा नहीं कि बड़ा हाथ मारे और लंबे पैर फैलाएं। जितनी चादर है उतनी पैर फैलाएंगे तो जीवन में बहुत खुश रहेंगे। और आपको बता देते हैं कि भविष्य से जुड़ी योजनाओं पर काम करने के लिए समय बहुत अच्छा चल रहा है। करियर और कार्यक्षेत्र में बेहतरी के लिए की गई कोशिशों में आपको सफलता मिलेगी। मित्रों, सरकारी सेवारत लोग पब्लिक प्लेस पर व्यर्थ के वाद विवाद में पड़ने से मुश्किल में पड़ सकते हैं, इसलिए सरकारी सेवारत लोग ध्यान रखें। आपके ऊपर आम जनता का थोड़ा सा आक्रोश बना रहेगा। आपको ठंडे दिमाग से काम लेना है। सोच समझकर आपको सबकी बातों का जवाब देना है, नहीं तो आप घेरे में आ सकते हैं। लोगों के अपने अधिकारियों के साथ आपको संबंध मधुर बनाकर रखना है। अपने अधिकारियों की आज्ञा का पालन करना है। जैसा वे कहें वैसा आप करें। मित्रों, और घर में आप अगर नवीनीकरण से संबंधित कोई योजना बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। मित्रों, जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करने के लिए कुछ दुश्मन आपके ऊपर हावी हो सकते हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि धैर्य और संयम जीवन में बनाए रखना बहुत जरूरी है। वैवाहिक संबंध सुखद और खुशनुमा रहेंगे और प्रेम संबंधों में भी मित्रों नजदीकियां बनी रहेगी। मौसम की वजह से कमजोरी और आलस्य बनी रहेगी। आराम लें तथा संतुलित खानपान रखें।
मित्रों, नए जीवन में नए कार्य आपको शोभा देते हैं। आप वही करें जो आपका मन करे। लोगों की बातों में न आए, क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे और लोगों का काम है कहना। मित्रों, आइए अब हम आपको बताते हैं कुछ चमत्कारी उपाय जो आपके जीवन में सुख के द्वार खोल देंगे। मित्रों, कर्ज मुक्ति के बहुत ही चमत्कारी उपाय हैं। ध्यान से सुनिएगा कि आपको क्या करना है। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र में शनिवार के दिन को काफी अधिक अहम माना गया है और अगर आप इस दिन जल्दी कर्ज उतारने के टोटके का इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए इससे टोटके के इस्तेमाल से आपके जीवन भर के सारे कर्ज उतर जाएंगे और आपको फिर कभी कर्ज लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि बदला लेने के लिए मत सोचो, आराम से बैठो और प्रतीक्षा करो। जिन लोगों ने आपके साथ बुरा किया है, अंत में उनके साथ भी बुरा ही होगा, क्योंकि इंसान हर किसी से बच सकता है, यहां तक कि भगवान से भी बच सकता है, लेकिन अपने कर्मों से कभी भी नहीं बच सकता है। इसलिए मित्रों, यदि किसी ने आपके साथ गलत किया है, आपको धोखा दिया है, तो आप उस व्यक्ति के पीछे बदला लेने के लिए मत सोचो, केवल आराम करो और समय का नजारा देखो। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिए। का योग। गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखेगा। तो सेहत में सुधार आने से आप अपने अंदर एक नई ऊर्जा महसूस करेंगे, एक सकारात्मकता महसूस करेंगे और पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने कामों पर ध्यान देना आप शुरू कर देंगे। किसी रिश्तेदार से संबंधित शुभ समाचार मिलने से भी आपके मन में, आपके जीवन में प्रफुल्लता रहेगी। और मित्रों, जब आप किसी अच्छे व्यक्ति के सानिध्य में रहेंगे, उनसे मुलाकात रहेंगे, तो वैसे ही आपका मन प्रसन्न रहेगा। दैनिक कार्यों में कुछ व्यवधान आने से चिड़चिड़ापन जैसी स्थिति बनी रहेगी और अपने क्रोध व आवेश पर जरूर नियंत्रण रखें। मित्रों, दैनिक कार्यों में व्यवधान आएंगे, चिड़चिड़ापन की स्थिति भी रहेगी है, लेकिन जब तक आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना नहीं सीखेंगे, जीवन में सफल नहीं हो पाएंगे। रुपए पैसे के मामले में किसी पर भी आंख मूंद कर अधिक भरोसा न करें। बेहतर होगा कि इससे जुड़े सभी फैसले, सभी निर्णय खुद ही लें। कहते हैं कि यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है कि तुम भगवान को या भाग्य को दोष दो, क्योंकि मित्रों, भाग्य में लिखा हुआ भी तभी मिलता है जब हम मेहनत करते हैं, जब हम भाग दौड़ करते हैं। तो हमारे गुरुजी सिर्फ इतना ही बताते हैं कि कर्म करो, भाग्य, किस्मत सब कुछ अपने आप लिखी जाएगी। तो आइए मित्रों, इस ज्ञान को अपने जीवन में अमल करते हुए बढ़ते हैं। समय बहुत शुभ रहेगा। मित्रों, शुरुआत बड़ी ही सुखद रहेगी और कोई भी काम शुरू करने से पहले अच्छी प्लानिंग कर ले, रणनीति बना ले।
मित्रों, इसमें हम किसी भी मुश्किल से बच जाएंगे, क्योंकि अगर आपको आने वाले समय में हानि भी होती हुई दिखाई देगी तो प्लानिंग बनाने से उस हानि को कम किया जा सकता है। बच्चों से संबंधित चल रही किसी समस्या का भी समाधान मिलने से मित्रों आपको राहत रहेगी। आपको ध्यान रखना है कि अपने बच्चों की संगति पर ध्यान दें, क्योंकि इस वक्त उनका पैर किसी गलत संगति में पड़ सकता है। मित्रों, आत्मविश्वास बने रहने से खुद को भावनात्मक रूप से मजबूत रखने में किसी की मदद की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप मित्रों स्वयं को मजबूत रखना अब सीख गए हैं। आपको बता देते हैं कि किसी काम में समस्या आ रही है तो उस काम को कुछ समय के लिए टालना बेहतर रहेगा, क्योंकि मित्रों अगर वह काम अभी नहीं बन रहा है तो आने वाले समय में बन जाएगा। आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, बस सकारात्मक तरीके से अपने जीवन को व्यतीत करना है। कुछ समय आत्ममनन और चिंतन करने में भी आपको लगाना है मित्रों। और इस समय लाभ की अपेक्षा खर्चों की अधिकता रहेगी, यानी कि लाभ कम रहेगा और खर्चा ज्यादा रहेगा, जिसकी वजह से घर के सदस्यों में कुछ मनमुटाव होने की भी आशंका है। मित्रों, बता देते हैं कि इस वक्त समय बहुत शुभ चल रहा है। आपके जीवन में वाहन सुख लिखा हुआ है तो आपको जल्दी ही मिलेगा। और मित्रों, घर परिवार की परिस्थिति को बेहतरीन बनाकर रखें, क्योंकि घर की एक एक चीजों को व्यवस्थित करना आप अच्छे से जानते हैं और व्यवस्थित करना आपके हाथ में है। जी हां, इस वक्त ध्यान रखिएगा कि बिजनेस में एक नए काम की शुरुआत की योजना है तो उस पर गंभीरता से विचार कर ले। एक एक लोगों की राय जान ले, एक एक लोगों की बातों को सुन ले। मित्रों, क्योंकि समय जो है बहुत जल्दी ही बदलेगा। समय की चाल भी नया रंग लेकर आएगी और विरोधी आपकी योजनाओं को फेल करने का प्रयास भी कर सकते हैं। विरोधी आपकी योजनाओं में मित्रों बाधा डालने की कोशिश करने सकते हैं। साथ ही पार्टनरशिप संबंधित व्यवसाय में किसी प्रोजेक्ट को लेकर दिक्कतें आ सकती हैं। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि पारिवारिक सदस्यों के बीच सहयोग और स्नेह की भावना रहेगी। पारिवारिक सदस्य आपस में बैठकर मित्रों बहुत बढ़िया से समय व्यतीत करेंगे। मनोरंजन आदि में भी सुखद समय व्यतीत होगा। मित्रों, कारोबारी हालात दिन प्रतिदिन सुधर रही है। कर्मचारियों द्वारा आपके काम में पूरी सहायता मिलेगी और अफसरों के साथ रिश्तों में जो है सुधार आएगा। जी हां मित्रों, आपको बता दें कि व्यापार में क्रोध आपका सबसे बड़ा शत्रु होता है, इसलिए उस अपनी इस कमजोरी पर विजय हासिल करें। मित्रों, आपका यह जो क्रोध है, यह क्रोध ही आपका सबसे बड़ा नुकसान कराएगा। और आपको बताया गया है मित्रों कि इस क्रोध के पीछे ही आप अपने जीवन में सफल नहीं हो पा रहे हैं और ना ही कार्य की ध्यान दे पा रहे हैं। और मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि कारोबारी हालात दिन प्रतिदिन सुधर रही है।
जी हां, यह पारिवारिक प्रेम और सुख शांति का लुत्फ उठाएंगे। पूर्व प्रेमी आपके जीवन में वापस दस्तक दे सकता है और पूर्ण प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं। किसी भी प्रकार के दुर्व्यसन आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है, तो दिनचर्या और खान-पान व्यवस्थित रखें। अपना व्यवहार कुशल बने, इससे आप बुद्धिमत्ता व होशियार इसे सभी काम कर पाएंगे। विद्यार्थी वर्ग भी व्यर्थ की बातों से ध्यान हटाकर अपने अध्ययन के प्रति जागृत रहें और रिश्तेदारों से चल रहे किसी पुराने मतभेद का निपटारा भी हो जाएगा। अपने भावुकता उदारता की वजह से आप विजय हासिल करेंगे, क्योंकि इन आदतों की वजह से आप ही अपना नुकसान कर बैठेंगे। में नया निवेश करने से पहले अच्छी तरह जांच पड़ताल अवश्य कर लें कि क्या यह निवेश आपको आगे चलकर लाभ देगा या नहीं। और व्यवसाय क्षेत्र में बहुत अधिक मेहनत की जरूरत है। मित्रों, राजनीति तर्क संपूर्ण महत्वपूर्ण लोगों से आपके नए संबंधों और नए संपर्क बनेंगे। नई पार्टियों से व्यवहार करते समय सावधानी बरतना जरूरी है और अपने और लोगों किसी आपको कुछ दूरियां बनाकर रखनी है। कहते हैं कि जो बदला जा सके उसे बदलो, जो बदला न जा सके उसे स्वीकार करो और जो स्वीकार न जा सके उससे दूर हो जाओ। लेकिन स्वयं को हमेशा खुश रखो। मित्रों, आपको जिंदगी में किसी से भी कुछ भी लेना देना नहीं है। आपको केवल स्वयं को खुश रखना है, क्योंकि एक खुशी व्यक्ति ही, एक खुशहाल व्यक्ति ही जीवन का सबसे सफल व्यक्ति कहलाता है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा और गुरुजी के इस ज्ञान को आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। आपको बता दें कि प्रयासों के बाद भी कुछ कामों में न उम्मीद महसूस कर सकते हैं। जी हां, आपने बहुत प्रयास किए हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि समय और भाग्य हमारा साथ नहीं देते हैं। ज्यादा घबराने की बात नहीं है। भावनात्मक रूप से आपके लिए थोड़ा सा यह समय तकलीफदायक साबित हो सकता है, लेकिन आप तकलीफों से घबराएं नहीं, क्योंकि कोई भी तकलीफ इतनी बड़ी नहीं है जितना आप उसे समझ रहे हैं। आपकी अपेक्षा और घटने वाली घटनाओं में जो दरार महसूस हो रही है, उसके कारण प्रयास बीच में ही रोके जा सकते हैं। इसलिए मित्रों, घटने वाली घटनाओं से दूर रहें और जो अपेक्षाएं हैं उन अपेक्षाओं को अपने मन से निकाल दें। अवसर आपको प्राप्त होंगे, लेकिन जिम्मेदारियां और काम से होने वाले फायदे का विचार करके ही आगे बढ़ना है। जो जिम्मेदारियां आपको मिली है, जो काम आपके चल रहे हैं, उन पर ध्यान दें।
किसी व्यक्ति को आपके लिए आकर्षण महसूस हो रहा है। यह व्यक्ति अगले कुछ दिनों में अपनी भावनाओं को आपके सामने रखने की कोशिश करेगा और आप ही के द्वारा पूरा समर्पण इस सामने वाले व्यक्ति को मिलेगा। मित्रों, दांतों से संबंधित समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर की सलाह आपको लेना बहुत जरूरी है। जिस विचार के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, उस विचार से होने वाले नुकसान का अंदाजा आएगा। और मित्रों, एक अच्छी बात यह भी है कि आप विचार करके आगे बढ़ रहे हैं। योजना में किए गए बदलाव के कारण परिस्थिति के साथ बातों को समझ पाना मुश्किल हो सकता है। मित्रों, परिस्थितियां और बातें दो अलग चीज हैं। इन दोनों को समझना बहुत जरूरी है। किसी व्यक्ति के साथ वाद विवाद हो सकते हैं और इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि पार्टनर के द्वारा किए गए काम की वजह से रिलेशनशिप टूट सकता है। और इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि यूरिन इन्फेक्शन की तकलीफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो सेहत के प्रति आपको जरा सी भी सावधानी आपका नुकसान होने से बचा सकती है। इसीलिए सावधानी बरतना अति आवश्यक है। अपने विचारों में स्पष्टता होने से जो काम आपके लिए सही है, उसके लिए आप योजना बना पाएंगे। मित्रों, सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखिए कि आप किस क्षेत्र में क्या कार्य करना चाह रहे हैं। आपके विचारों में जब तक स्पष्टता नहीं रहेगी, आप आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे। आत्मविश्वास बनाए रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आत्मविश्वास के दम पर ही व्यक्ति आगे बढ़ता है। इन बातों की वजह से आप पीछे छूट रहे हैं और खुद की प्रगति रोक रहे हैं, इसका अवलोकन करें। भावनात्मक बातों में संतुलन बनाए रखें और मित्रों, आपको कुछ बातें ऐसी भी बाद में समझ आएगी जो आपके लिए नुकसानदायक थीं, लेकिन आप इनका समय रहते अनुसरण नहीं कर रहे हैं। काम से संबंधित महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त हो रहा है। इस अवसर का पूरा फायदा उठाने की कोशिश करें और रिलेशनशिप में दुविधा हो सकती है। इस कारण आपका अकेलापन बढ़ेगा। सपनों को साकार करने के लिए पूरी ऊर्जा के साथ काम करना होगा, पूरी मेहनत के साथ कार्य करना होगा, पूरी योजना के साथ कार्य करना होगा, तभी आप सफल हो पाएंगे और अपने सपनों को हकीकत में कर पाएंगे। आपकी एकाग्रता बढ़ सकती है, इसलिए अपने लक्ष्य पर फोकस बनाए रखें। आपकी एकाग्रता जब बढ़ेगी, आपको अपने जीवन का केवल एक ही स्पष्ट लक्ष्य नजर आएगा और दूसरों के गलत विचारों का असर अपने स्वभाव पर बिल्कुल न होने दे। सामने वाला व्यक्ति आपके प्रति क्या सोच रखता है, अनुचित कामों से भी दूर रहना है। जी हां, आपको बता दें कि पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों में गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती हैं। इसका असर आपके करियर पर भी पड़ेगा। मित्रों, हर काम को गंभीरता और सोच समझकर ही करें, क्योंकि हर कार्य इतना आसान नहीं होता है जितना आप उन्हें यह समझते हैं। गंभीरता आपको रखनी होगी।
वैज्ञानिक दृष्टिकोण और यह सोच आपको आगे बढ़ने में सहायता प्रदान करेगी और बड़े बुजुर्गों का स्नेह और आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। कोई कोर्ट के रसिया सरकारी मामला रुका हुआ है तो वह भी गति पकड़ेंगे और हर काम को गंभीरता और सोच समझकर ही करें। थोड़ी सी लापरवाही के परिणाम विपरीत हो सकते हैं। गलत बात का प्रतिकार करने से अकारण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगी और किसी रिश्तेदार के स्वास्थ्य को लेकर टेंशन रहेगी। कुछ समय से अब बिजनेस में बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा मित्रों, काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक परिणाम हासिल होंगे। कारोबार विस्तार संबंधित नई योजना बनेगी, लेकिन पार्टनरशिप संबंधित कामों को आपको मित्रों मतभेद की स्थिति भी बन सकती है। विपरीत लिंगी व्यक्ति के प्रति आकर्षण होने की संभावना है, परंतु इसका असर अपने परिवार व व्यवसाय पर भी पड़ेगा और कमर में वह पेट में दर्द की स्थिति सकती है। इस दरमियान वाहन भी सावधानी पूर्वक चलाएं, अपने कामों को योजना बनाकर करें, जिससे सा आपको समाचार को प्राप्त करने के लिए आप काफी समय से प्रयास रख रहे थे। आज उस कार्य में आप सफल होंगे जिस समाचार की प्राप्ति आपको बहुत लंबे समय से थी। आप काफी लंबे समय से प्रतीक्षा ही कर रहे थे। विद्यार्थी हास परिहास व मनोरंजन आदि के व्यर्थ काम में पड़कर अपने पढ़ाई के साथ समझौता न करें। पैसे के मामले में किसी पर भरोसा करना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा और राजकीय मामलों में बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता ही। कार्यक्षेत्र में गतिविधियां बढ़ाने के साथ उसकी गुणवत्ता पर भी ध्यान दें, क्योंकि आपका मार्केटिंग में संपर्क का दायरा पहले से और अधिक विस्तृत होने वाला मैं आपको कर्ज भी लेना पड़ सकता है, जो कि फायदेमंद रहेगा।